हाई स्टूडेंट्स तो आज आर्गियम कैड एक नया कोर्स लाउंच कर रहा है जिसका नाम है आर्टकैम आर्टकैम एक बहुत ही जबरदस सौफ्टैर है मेरे पास बहुत सारे स्टूडेंट्स आते हैं सर एक फैंसी सी कुछ मेरे को दिखा देते हैं कोई जैसे 3D मॉडल सा बनावाया है जो सॉलिड वर्क्स में नहीं बन पाता तो आर्टकैम क्या होता है exactly किस परपस के लिए काम आता है किस तरीके से आप इसमें अपना करियर बना सकते हैं everything will be discussed and as always हम कभी भी कोई कोर्स नहीं करेंगे जब तक उसमें हम शोर ना हो कि आपकी जॉब नहीं लगेगी we will 100% get you placed and Artcam में अपना business भी आप start कर सकते हो बहुत easily so what exactly is Artcam में आप से share करता हूं basically Artcam is a software जिसके अंदर नाम में ही आपको समझ आ रहा है जिसको आप explain नहीं कर सकते technical terms में जैसे यह एक you know Indian god जो है Krishnaji की मूर्दी है उसकी engraving हो रखी है तो इसके अंदर कोई dimensions नहीं आएगी आपके पास कि you know यहां पे circle का क्या radius है आप तो पूरा दिन लगा दोगे इसको बनाने में कर dimensions के साब से बनें this is all fancy artistic work जो 3D में होता है तो art cam जो है और यह उनके लिए नहीं है जो सिरफ एक interior design या ऐसी field से है जो non-technical है this is for technical people because इसके अंदर जो भी हमारी metallic grills बन रही है दरवाजे बन रहे हैं जहां पे भी आपकी railings बन रही है जिसमें designs आते हैं वहां पे art cam आएगा तो मैं आपको पूरा syllabus बताता हूँ direct हम सीधा syllabus पहेंगे कि कराएंगे क्या आपको art cam में and art cam as always जब भी हम कोई course बनाते हैं तो हम अपनी सारी faculties की training direct company से करवाते हैं जिसमें प्रहुँच जादा time investment और पैसा लगता है and then we have prepared the whole course for you जो industry से हमने बात करके discuss करके उनसे पूछा कि exactly आपको क्या required आपको मिलता है so in this art cam के अंदर introduction and fundamental सबसे पहले आएगा obviously art cam कैसे start करते है existing files कैसे art cam की use करते है workspace क्या होता art cam का basically जो सारा layout है आपका that will be covered कि किस तरीके से art cam के अंदर dashboard होता है then 2D and 3D modeling में शुडू करते हैं art cam is so amazing कि एक literally एक photo जो एक यहाँ पर एक women की photo है उसको 3D के अंदर convert कर देता है यह अगर आप इसकी file पे programming करोगे और आप एक let's suppose लकडी का दरवाजा रखोगे तो उस पे यह पूरा cut जाएगा CNC router पे यह power है art cam तो इसके अंदर vectors में काम होता है vector ऐसा होता है कि basically जितना मट जी expand कर लो वो pixelate नहीं होता फटता नहीं है vectors के अंदर काम होता है vectors समझाए जाएगा क्या होगा working with bitmap bitmap files होती है files होती है तरीकी की specially जो use होगी then जब 2D आपका cover हो जाएगा 2D के अंदर यह उपर दिखा रख है आपको इस तरीके से काम होता है sketches बनते हैं सारी commands बताई जाएगी proper आपको professional तरीके से then 3D modeling के अंदर relief creation and modifying the 3D model जो है यह basic है बाकी बहुत advance में ऐसे ले बस आपको मैं दे दूंगा PDF के अंदर but 3D के अंदर फिर इस तरीके के 3D models जो है you will create तो जैसे यह है आपका कोई दरवाजा होता है दरवाजे के ऊपर बीच में center में इस तरीके का design आता है विसमें flower petals है या कुछ भी आजकल कुछ भी बन जाता है इसको आप metal पे इंग्रेव कर सकते हो इसको MDF, HDHMR का एक board आते है जो furniture के line में काम आते हैं, jewelry के अंदर ये एक software काम आता है, ये सब जो है 3D आपकी paintings बनती है, all of these things will be done जो आपके 3D modeling में आईगी, then उसके बाद 3D को हमें real life में भी बनाना है तो उसके अंदर machining and manufacturing आईगी, अब एक सबसे, सबसे ज़्यादा common business है कि आपकी जो photo है आजकल उस 3D में उसके painting बन जाती है, तो जैसे ये photo है, photo को आपने इस तरीके से relief दिया, 3D view बन गया, उसके उपर फिर आप program बनाओगे, machine में उसको काटके client को दोगे and there are many many businesses who are doing that, ऐसे wood industry में जो CNC router जिसको बोलते हैं, इसके इंदर देखो wood के उपर जो दरवाजों पर design बन रहा है, सारा आजकल automatic बनता है, पहले लोग इसको खुद हतोरी लेके कर रहे होते थे, अब सारा automatic होता है, 3D art cam की file आती है and this is done, right, then इसके अंदर 2D machine operations आएंगे, 2D machine operations के अंदर basically working with sheets and plates, मतलब एक 2D sheet पे जो सारी चीज़े होती है, that is done, then 3D machine operations में post processing and toolpaths आएंगे, advance के अंदर we will cover these things So, this is the advanced operation, advance के अंदर क्या होता है कि जो advanced commands और graphics है, वो आपको सिखाय जाएंगे, और ज्यादा complicated आपको drawings बनाई जाएंगे और designs बनाई जाएंगे, तो जैसे ये वाला एक part है, this is a very very high level part, जिसके अंदर multiple आपके planes आ रही है, multiple vectors में काम हो रहा है, so that will also be covered And then finally, इसको हम VMC के उपर simulator पे, फानुक के simulator पे आपको program चला के दिखाएंगे, अभी हमारे पास CNC router नहीं है, in just two months it is coming, but आपको program पूरा पना के VMC में simulate करके, एक छोटी डाई के उपर पूरा आपको काट के हम दिखाएंगे तो जिस भी industry में आप जाओगे, वहाँ पे हम industries अपने बास कर रखी, आपको 3-4 दिन, 5 दिन के training practical मिलेगा, जो industry देगी free of course and then you will get placed तो इसके अंदर basically 2D design and 3D design, then 2D and 3D programming, then VMC practical for running the code, basically उस code को test करना लेड़ से 2 महीने का course है, जिसके अंदर चाहे 2 महीने लगे, 3 महीने लगे, there's no problem, हम उसको खतम कराएंगे course की fees जिसके अंदर 3D, 2D 3D designing, 2D 3D programming and practical is just 18,000 रुपीज and इसमें 100% job assistance है, जिसका ये मतलब है कि आप पी at least हम 10 interviews करा देंगे और आज तब कोई student ऐसा नहीं है, आर गुन करेंगे, जिसके 10 student interviews में एक भी clear ना हो, 100% clear होगा So, to buy this course, आप हमारे एक admission cell को call कर सकते हैं, कोई भी questions हो, you can always ask us, this course is very very good जिसको नॉर्मल एक CNC programmer और एक VNC programmer है, उसको भी अगर art cam सीखना है, that is very good value addition because हजारों industries ऐसी है, जो wood, metal और different composites पर काम कर रही है, that is doing this kind of a goal and they are highly in demand So, ये course के बारे में, we'll keep on updating more and more tutorials, ताकि आपको समझ आएं किस तरीके से हम काम कर रहे हैं and कोई भी questions हो, you can always ask our admission cells, thank you